गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, सभी अच्छे होंगे और पढ़ाई भी कर रहे होंगे, है ना। तो बेटा हम लोग क्लास एट का second chapter microorganisms friends of food पढ़ रहे थे। मैंने आपको इस चैप्टर की थ्री वीडियोस दे दी थी और बेटा आगे हम अगली वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हैं। तो बेटा today we learn about disease causing microorganism in plants, है ना। तो बेटा आज हम बेटा disease causing microorganisms in plants के बारे में स्टडी करेंगे। पहले की हमने इससे पहले वाले वीडियो हमने स्टडी करा था microorganisms जैसे हार्मफुल microorganisms जो कि आपके ह्यूमन में नुकसान पहुंचाते हैं, वो सभी के बारे में पढ़ लिया था हमने। जैसे आपके ये बहुत सारे मैंने बताए थे आपको जो बीमारी होती हैं, है ना, किसकी वजह से होती हैं, हार्मफुल जो आपकी डिजीज़ कॉजिंग जो microorganism होते हैं उसके द्वारा होती है, है ना, और मॉस्किटो वगैरह है उनके द्वारा भी होती है। तो मैंने बेटा जहाँ तक पढ़ा दिया था आपको, है ना। तो बेटा स्टार्ट करते हैं आज की, आज का नया स्टार्ट करते हैं, है ना। देखिए several microorganisms, several microorganisms cause diseases in plants like wheat, rice, potato, sugarcane, orange, apple, other. देखिए जो आपके बहुत सारे microorganisms ऐसे होते हैं जो कि क्या बहुत सारे प्लांट जैसे क्या गेहूँ है, चना गेहूँ है, आपका राइस है, पटेटो है, इनमें क्या बहुत सारे नुकसान पहुंचाते हैं, बहुत सारी बीमारी पैदा करते हैं। The disease reduce the yield of crop, और ये आपकी जो डिजीज़ होती है बेटा क्रॉप की जो यील्ड होती है, पैदावार होती है, उसको कम कर देती है, है ना। आपको टेबल दे रखी है, see table 2.2, for some such plant disease they can be control by the by the use of certain chemicals which kill microbes. बेटा जो बहुत सारी जो डिजीज़ हैं आपकी, जो कुछ आपको दे रखी हैं, जो कि क्या है आपकी कुछ आपके कुछ निश्चित आपके केमिकल्स होते हैं उनके द्वारा क्या की जाती हैं, रोकी जा सकती है, है ना। तो बेटा हम टेबल देखते हैं 2.2, जिसमें कुछ आपके प्लांट डिजीज दे रखी हैं, है ना, और बेटा किससे फैलती है, microorganism से दे रखे हैं और उनके मोड ऑफ ट्रांसमिशन दे रखे हैं, है ना। देखिए सिट्रस कैंकर, सिट्रस कैंकर जो होता है आपका नींबू पे आपने देखा होगा, आप नींबू खरीद के लाते हो तो उस पर क्या थोड़े थोड़े स्पॉट जैसे होते हैं जंग के से, है ना। तो बेटा वो क्या होती है, एक बीमारी होती है जिसे हम कहते हैं सिट्रस कैंकर। क्या कहते हैं, सिट्रस कैंकर कहते हैं। और ये बैक्टीरिया के द्वारा होती है और एयर के द्वारा ट्रांसफ़र होती है, है ना। ये फिगर में आपको दिख रहा है नींबू पर जो आपको पैचेस दिख रहे हैं ना, तो बेटा यही होता है सिट्रस कैंकर, है ना। आगे देखिए रस्ट ऑफ बीट फंगी के द्वारा फैलता है। फंगी के द्वारा आपका microorganism कौन सा है, फंगी। और ट्रांसमिट किसके द्वारा होता है बेटा, ये आपकी एयर के द्वारा और सीड के द्वारा, है ना। बेटा इस वाले रोग में क्या होता है कि जो गेहूँ की जो बालियाँ होती हैं उसमें वाइट वाइट सा पाउडर जैसा हो जाता है, है ना। तो बेटा वो किसके द्वारा फैलता है, वो फैलता है आपके फंगी के द्वारा। इसे हम कहते हैं वाइट स्मट, जो आपका स्मट कहते हैं। और एक लूज स्मट होता है, एक ब्लैक स्मट होता है, है ना। दो टाइप के स्मट होते हैं।
अब बेटा देखिए yellow vein mosaic of भिंडी है ना बेटा, इसे मोजेक वायरस भी कहते हैं, ये वायरस के द्वारा फैलता है और ये इंसेक्ट से ट्रांसमिट होता है, है ना, प्लांट टू प्लांट। देखिए जी आपको ये प्लांट दिख रहा है, इस पर वाइट वाइट इसकी वेन पड़ गई है। आपने देखा होगा कि जो भिंडी आती है, कभी-कभी पीली भिंडी भी आती है ना जो, तो बेटा इसी पेड़ की होती है। उस वाले पेड़ में कौन सी डिजीज होती है आपकी, येलो मोजेक, है ना, येलो मोजेक डिजीज होती है। आगे हम देखते हैं बेटा food poisoning, आगे हम देखते हैं food poisoning के बारे में पढ़ेंगे। Food poisoning, Boojho was invited by his friend to party and he ate a various of food stuffs. देखिए जो बूजो था, बूजो ने अपने फ्रेंड को इनवाइट किया था पार्टी में और उन्होंने क्या कई सारी वैरायटी खाई, कई टाइप की खाने की जो वैरायटी उसने कई खाई थी, है ना। On reaching home he started vomiting and had a taken to a hospital. देखिए जब वो क्या, जैसे ही क्या वो घर पहुंचता है, उसका फ्रेंड घर पहुंचता है बूजो का, जैसे क्या उसने उल्टी, अ, स्टार्ट कर दी, है ना, तो बेटा उसको हॉस्पिटल ले जाया गया, है ना। The doctor said that the condition could be due to food poisoning, और डॉक्टरों ने बताया ये कंडीशन किसकी वजह से है, food poisoning की वजह से, है ना। पहली wonders, wonders how food can be become poison. पहली जो आश्चर्यचकित है कि जो आपकी फूड जो होता है आपका कैसे जहर बन जाता है, कैसे पॉइजन बन जाता है ना। Food poisoning could be due to consumption of food spoiled by some microorganisms. बेटा जो food poisoning जो होती है ना बेटा, वो कुछ आपके जो microorganisms होते हैं उनके द्वारा स्पॉइल किए हुए खाने को, खाने को खाने से फैलती है ना। उनके द्वारा स्पॉइल हो गया खाना और उसी को हम खा जाएंगे तो हमें क्या हो जाएगा, आपका food poisoning हो जाएगी। Microorganisms that grow on our food sometimes produce toxic substances. देखिए कुछ आपके फूड होते हैं जो कि आ, हमारे फूड पे क्या होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं, और कुछ जो आपके जहरीले टॉक्सिक विषैले सबस्टेंस क्या है प्रोड्यूस करते हैं, है ना। These, these make food poisonous causing serious illness. बेटा यह क्या करते हैं, ये पॉइजनस जो क्या करते हैं, फूड को पॉइजनस बना देते हैं, और जिससे क्या होती है आपकी बहुत ही ज़्यादा आपकी गंभीर बीमारी हो सकती है, इवन डेथ, यहाँ तक कि इस बीमारी से क्या होती है, डेथ भी हो सकती है, है ना। So it is very important that we preserve food to prevent it from being spoil. देखिए आपने देखा होगा हम लोग खाना होता है, खाना हमारा जो बाहर रखा रहता है तो क्या होता है, जल्दी ख़राब हो जाता है, उसमें बैड स्मेल आने लगती है ना, और उसका कलर भी चेंज हो जाता है और उसका टेस्ट भी चेंज हो जाता है, है ना। तो बेटा उसी खाने को हम खाएंगे तो क्या होगा, हमें food poisoning हो जाएगी, है ना, और हम बीमार पड़ते पड़ जाते हैं और हमारी मृत्यु भी हो सकती है। इसलिए हमें खाने को क्या है, प्रिजर्व करना चाहिए, उसका क्या है, उसको संरक्षित करना चाहिए। देखो आपने देखा होगा हम खाने को प्रिजर्व करने के लिए हम क्या करते हैं, खाने को जो खाना होता है ना उसको फ्रिज वगैरह में रखते हैं ना, ठंडी जगह पर रखते हैं ना। तो यार ठंडी जगह पे क्या होता है, जो आपका microorganisms होते हैं ना वो कम ग्रो कर पाते हैं, इसलिए जो हमारा खाना है वो ठंडा नहीं, जो खाना ठंडा जो ठंडी जगह पे होता है ना हमारा खाना, वो क्या ख़राब नहीं हो पाता है ना। आगे हम बढ़ते हैं food preservation, आगे हम पढ़ते हैं food preservation, है ना। In chapter first we have learned about method used to preserve and store food grains. देखिए आप, मैंने आपको पढ़ाया नहीं लेकिन अब पढ़ा दूंगा आपको। आ, जो आपका फर्स्ट चैप्टर में देखो आप सभी लोग करते हैं, घरों में क्या करते हैं, आपके जो ग्रेन्स होते हैं ना, जो अनाज होते हैं आपके, उनको क्या करते हो आप, स्टोर करते हो, प्रिजर्व करते हो, है ना। वहाँ पे आपने फर्स्ट चैप्टर में आपने यही सीखा, है ना। आगे देखते हैं how we, how do we preserve cooked food at home. बेटा हम घर पर जो आपका पका हुआ भोजन है उसको कैसे आपका प्रिजर्व करें। You, uh, you know that bread left unused under moist conditions attacked by fungus. देखिए यदि हम क्या करें, आप सभी लोग जानते हो कि क्या हम नमी वाली कंडीशन में, मॉइस्ट कंडीशन में हम क्या करते हैं, मॉइस्ट और हॉट कंडीशन होती है बेटा, उस कंडीशन में जो आपकी रोटी होती है उसको छोड़ देना तो उस पर क्या होता है, फंगस का अटैक हो जाता है, फंगस का हमला हो जाता है, उसके ऊपर आपके वाइट वाइट पैचेस दिखने लगते हैं आपको, है ना। microorganisms spoil our food, जो आपके microorganisms होते हैं ना वो हमारे फूड को क्या है, स्पॉइल कर देते हैं, खराब कर देते हैं। Spoiled food emit bad smell and has a bad taste and colour change. देखिए जो आपका स्पॉइलेड फूड होता है, खाना होता है ना, उससे क्या होता है, बैड स्मेल आती है और उसका टेस्ट है वो क्या है आपका खराब हो जाता है और कलर भी उसका क्या है, चेंज हो जाता है। Spoil, is spoiling of food a chemical reaction. क्या जो आपकी फूड का जो, जो फूड है वो स्पॉइल हो रहा है, स्पॉइलिंग ऑफ फूड क्या एक केमिकल रिएक्शन है? तो बेटा इसमें आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं। पहेली bought some mangoes but she could not eat them for few days. देखिए पहेली थी, उसने क्या कुछ मैंगोज खरीदे और बेटा वो मैंगो थे उनको मैंगो वो खा नहीं पाई और वो कुछ दिन में क्या हो गए आपके, कुछ दिनों में उनको खा नहीं पाई, है ना। आगे देखते हैं, later she found that they were spoiled and rotten. और उसने देखा कि उसने देखा कि जो, जो खा-, जो आपके मैंगोज थे ना वो क्या थे आपके, ख़राब हो चुके थे, सड़ चुके थे, है ना। And sorry what she know that the mango pickles her grandmother makes does not spoil for a long time. लेकिन वह जानती थी कि जो आपकी उसकी ग्रैंड मदर थी ना, वो क्या थी आपकी अचार बनाती थी, पिकल्स बनाती थी, वो क्या थे बहुत लंबे समय तक ख़राब नहीं होते थे।
अब देखते हैं बेटा, आगे देखते हैं, she confused. Let us study the common method of preserving food in our home. देखिए वह क्या कंफ्यूज थी। अब देखिए कैसे कंफ्यूज था, उसका कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हम क्या करते हैं, आगे पढ़ाई करते हैं। Let, let us study the common method of preserving food in our home. बेटा हम अपने घर में, घरों में क्या करते हैं, आप यहाँ पे स्टडी करेंगे कैसे हम फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं, है ना। आगे देखिए, we have to save it from the attack of microorganism. जो खाना होता है उस खाने को हमें क्या है, microorganisms के अटैक से बचाना होता है, है ना। तो सबसे पहला मेथड है आपका केमिकल मेथड, है ना। सबसे पहला मेथड क्या है आपका, केमिकल मेथड। केमिकल मेथड में हम देखते हैं salt and edible oils are common chemical generally use to check the growth of microorganisms. देखिए जो आपका नमक है और जो आपके खाने वाले ऑयल हैं बेटा, जनरली क्या होते हैं, केमिकल्स जो होते हैं आपके जनरली यूज़ किए जाते हैं आपके microorganisms की ग्रोथ को चेक करने के लिए, रोकने के लिए, है ना। Therefore they are called preservatives, इसलिए उन्हें क्या कहते हैं बेटा, प्रिजर्वेटिव्स कहते हैं, संरा-, सं-, संक्षारक कहते हैं, है ना। अब बेटा इसमें देखिए, वी ऐड सॉल्ट और acidic preservatives to pickles prevent the attack of the microbes. बेटा हम क्या करते हैं, या तो सॉल्ट उसमें मिलाते हैं या फिर एसिड मिलाते हैं पिकल्स को माइक्रोब्स के अटैक से बचाने के लिए, है ना। Sodium benzoate and sodium metabisulphite are common preservatives. बेटा जो आपके, आ, जो हम कह सकते हैं, ये तो हमारा एक नॉर्मली बात हो गई। अब हम क्या है केमिकल की, है ना, केमिकल की जो सोडियम बेंजोएट और क्या होता है सोडियम जो मेटावल मेटा बाइसल्फेट होता है ना, सल्फाइट होता है, वो क्या होता है कॉमन प्रिजर्वेटिव्स हैं, है ना। These are also used in jams and squashes to check their spoilage. देखिए जो आपके जैम होते हैं ना, जैम जेली वगैरह आते हैं, स्क्वैशेस क्या होते हैं बेटा, आपकी जो फलों का रस होता है ना उसे कहते हैं आपके स्क्वैशेस, है ना, तो उनको ख़राब होने से बचाता है। आगे देखते हैं बेटा इसमें preservation by common salt. Common salt के द्वारा क्या है preservation, है ना, कॉमन सॉल्ट के द्वारा संरक्षण कैसे करते हैं हम लोग बेटा इसमें देखिए, common salt has been use to preserve meat fish, sorry meat and fish for ages. देखिए लंबे समय से क्या होता है आपका जो आपका कॉमन सॉल्ट है, और बेटा कॉमन सॉल्ट का यूज़ क्या है मीट और फिश को बचाने के लिए या आपके प्रिजर्व करने के लिए किया जा रहा है लंबे समय से, है ना। Meat and fish are covered with dry salt to check the growth of bacteria. जो बेटा मीट और फिश जो होती है आपकी, उसको क्या करते हैं, जो ड्राई सॉल्ट होता है ना उससे क्या आता है कवर कर देते हैं, है ना, जिससे क्या होता है, कवर किस लिए करते हैं, जो बैक्टीरिया होते हैं उससे बचाने के लिए, है ना।
Salting is also use to preserve amla, raw mango, tamarinds. बेटा जो आपकी सॉल्टिंग होती है, जो नमक होता है ना, नमक नमक का यूज़ हम किसमें कर सकते हैं? आपका आंवला है, कच्चे आम है और जो इमली है उसको प्रिजर्व करने के लिए, उसको संरक्षित करने के लिए हम इसका यूज़ कर सकते हैं, है ना। अब बेटा देखिए, इसका प्रिजर्व का एक संरक्षण होता है, एक परिरक्षण भी होता है इसका मीन हिंदी में, है ना। तो हिंदी से हमें कोई मतलब नहीं है। आगे देखते हैं, preservation by sugar, preservation by sugar. Jams, jelly and squashes are preserved by sugar. देखिए जो जैम, जेली वगैरह और स्क्वैशेस होते हैं बेटा, वो शुगर के द्वारा क्या किए हैं, प्रिजर्व किए जाते हैं, है ना। Sugar reduce the moisture content which inhibit the growth of bacteria which spoil food. देखिए जो आपके शुगर जो होती है ना बेटा, मॉइस्चर जो कंटेंट होता है, मॉइस्चर की जो मात्रा होती है उसको क्या कम करता है, जो कि, जो कि क्या करता है, बैक्टीरिया को क्या है, बैक्टीरिया की जो ग्रोथ है उसको क्या इनहिबिट करता है, उनको रोकता है, है ना। जिससे क्या होता है, आपका खाना है वो क्या है आपका जो खराब नहीं होता है, है ना। आगे देखते हैं हम लोग, preservation by food and vinegar, जो आपका जो preservation by oil and vinegar. आगे देखते हैं इसमें, use the oil and vinegar prevent spoilage of pickles because bacteria can not live in such environment. देखिए जो आपका यूज आपका ऑयल है, आप सभी लोगों ने देखा होगा ऑयल है, विनेगर मीन होता है सिरका, है ना। विनेगर मीन क्या होता है आपका, सिरका जो होता है आपका, उसको क्या है, अचार की जो अचार होता है उससे प्रिजर्वेशन के लिए किया जाता है, क्योंकि बैक्टीरिया है ऐसे एनवायरनमेंट में नहीं रह सकता है, तेल वगैरह में या जो एसिड वगैरह जो आपका सिरका है ना उसमें नहीं रह सकता। Vegetables, fruits, fish and meats are often preserved by this method. और बेटा इस मेथड से बहुत सारी सब्जियां हैं और फ्रूट्स हैं और बेटा जो मीट है बेटा उसका भी प्रिजर्व किया जाता है, है ना। आगे देखिए बेटा इसमें heat and cold treatments, heat and cold treatments देखिए इसमें you have observe your mother boiling milk before store and use. आपने देखा होगा आपकी मदर है जो आपकी उसको जो दूध होता है उसको स्टोर करने से पहले उसको क्या है रखने से पहले क्या करते हैं उसको बॉईल करती हैं, है ना, बॉईल करती हैं। Boiling kill many microorganisms, और जो बॉइलिंग होती है ना बहुत सारे जो आपके microorganisms होते हैं उनको क्या है मार देती है। Similarly we keep, similarly we keep our food in the refrigerator. Low temperature inhibit the growth of microbes. देखिए इसी प्रकार इसी की तरह हम क्या करते हैं अपने फूड को क्या करते हैं आपके फूड जो खाना होता है ना उसको रेफ्रिजरेटर में रखते हैं लो टेम्परेचर पर। जो लो, लो टेम्परेचर होता है ना बेटा, कम तापमान होता है ना, वो माइक्रोब्स की जो ग्रोथ होती है उसको क्या है रोकता है, इनहिबिट करता है, है ना। आगे देखते हैं इसमें वो जो कुछ कह रहा है, वो जो something telling, why does the milk that comes in packets not spoil? My mother told that the milk is pasteurized. What is pasteurization? है ना, जो पहल जो आपका बोझो है, वो जो कह रहा है कि जो आपका जो पैकेट्स में दूध आता है वो ख़राब क्यों नहीं होता? तो बेटा उसकी मदर ने बताया कि उसका जो, जो पैकेट वाला दूध है ना वो पाश्चराइज्ड दूध आता है, और बेटा ये प्रोसेस होती है पाश्चुरेशन। तो वो कह रहा है पाश्चुरेशन क्या होता है, पाश्चुरेशन क्या होता है, इसमें आगे देखते हैं। Pasteurized milk can be consumed without boiling as it free of harmful microbes. बेटा जो आपके पाश्चराइज्ड जो मिल्क होता है ना उसको बिना, बिना बॉयल किए भी उसको यूज किया जा सकता है, क्योंकि वह माइक्रोब से फ्री होता है। जो आपके छोटे-छोटे माइक्रोब्स होते हैं उससे क्या है, फ्री होता है। आगे देखिए, the milk is heated about 70 degree Celsius for 15 to 30 second and then suddenly chilled and stored. बेटा जो दूध होता है ना, पाश्चुरेशन प्रोसेस में हम क्या करते हैं, जो दूध होता है बेटा उसको हम सत्रह डिग्री, सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पर हम क्या करते हैं उसको गर्म करते हैं 15 से 30 सेकंड के लिए, है ना। और बेटा उसको अचानक से हम क्या करते हैं, ठंडा कर देते हैं, अचानक से ठंडा कर देते हैं। It prevents growth of microbes, और यह बेटा क्या करता है, जो माइक्रोब्स की ग्रोथ होती है उसको क्या रोकता है। This process was discovered by Louis Pasteur, it is called pasteurization, है ना। यह प्रोसेस किसने खोजी थी बेटा, एक लुइस पाश्चर नाम का क्या था आपका साइंटिस्ट था, उसने खोजी थी। और बेटा इसी को हम क्या कहते हैं, पाश्चराइजेशन कहते हैं, है ना। Storage and packing, storage and packing अगली जो आपकी हेडिंग है, storage and packing. These days dry food even vegetables are sold in sealed and tight packets to to prevent the attack of microorganism. देखिए आपने देखा होगा कि आजकल क्या है, आपके जो फ्रूट्स वगैरह होते हैं, वेजिटेबल्स वगैरह होते हैं, उनको एयर टाइट जो आपकी सील्ड पैकेट्स होती हैं उनमें क्या बेचा जाता है। क्यों? क्योंकि जो आपके वेजिटेबल्स वगैरह हैं वो क्या आपके जो कि आपसे माइक्रो जो microorganism होता है, जो माइक्रोब्स होता है उसके अटैक से बचे रहें, है ना। आगे देखते हैं इसमें Nitrogen fixation. You have learned about the bacterium rhizobium in class 6 and 7, है ना। आप सभी लोगों ने बैक्टीरियम राइजोबियम के क्लास 6 और 7 में पढ़ा था। It is involve in the fixation of nitrogen in the legumes plant pulses. देखिए आप सभी को पता है ये आपका जो राइजोबियम होता है बेटा वो क्या करता है, लेग्यूम्स प्लांट होते हैं उनमें फिक्सेशन करता है, उसमें Nitrogen का फिक्सेशन करता है। Recall that rhizobium live Lives in the roots roots nodules of legume plant. जो राइजोबियम होता है वो क्या होता है, आपकी जो लेग्यूम्स प्लांट की जो रूट होती है ना, उसमें छोटे छोटे नोडल्स होते हैं, छोटी छोटी गांठें होती हैं, उन्हीं पे क्या रहता है आपका, ये इन्हीं पे रहता है। Such as bean, peas with with which it has symbiotic relationship. देखिए जैसे एग्जांपल भी दे रखा है आपका, बीन्स और पी है आपकी, जैसे आपकी फली वाली हैं, जो आपकी मटर है, है ना बेटा, इसके साथ जो जो पौधे होते हैं ना, जो जो राइजोबियम होता है और जो आपके लेग्यूम्स प्लांट होते हैं, उनके साथ क्या होता है, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है, सहजीवता का रिलेशनशिप होता है, है ना। Sometimes nitrogen gas fix through the action of lightning. और कभी-कभी क्या होता है, आपकी जो Nitrogen होती है बेटा, वो आपकी लाइटनिंग जो आपकी बिजली गिरती है ना, उसके द्वारा आपकी फिक्स होती है, है ना। But you know that amount of nitrogen in the atmosphere remain constant. लेकिन आप सभी लोग जानते हैं कि जो Nitrogen की मात्रा है ना आपके एटमॉस्फेयर में, वो सदा सदैव क्या रहती है, कांस्टेंट रहती है, एक ही रहती है, है ना, कभी कम नहीं होती। You may wonder how, आप जानते हो यह है कैसे हो सकता है। Let us understand this is next section. इसको हम आगे वाले सेक्शन में क्या है, इसको सीखते हैं, देखते हैं। आगे देखिए Nitrogen साइकिल, है ना, Nitrogen साइकिल देखते हैं। देखिए ये आपको एक लेग्यूम प्लांट है, root of legume plant, root of nodules. ये आपको छोटी छोटी इसमें गांठें दिख रही हैं, छोटी छोटी गांठें दिख रही हैं ना बेटा। तो बेटा राइजोबियम बैक्टीरिया है जो आपका यहीं रहता है, है ना, और इसी के द्वारा क्या Nitrogen फिक्सेशन करता है। आगे देखिए बेटा इसमें Nitrogen cycle. Our atmosphere has 78% nitrogen gas. Nitrogen is the essential constituent of living organisms as part of protein, chlorophyll, nucleic acid and vitamins. देखिए जो आपका एटमॉस्फेयर है बेटा, उसमें आप सभी को पता है कि 78% Nitrogen है, है ना बेटा। Nitrogen जो होता है बेटा, एक जो आपका लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है उसका क्या है, महत्वपूर्ण कॉन्स्टिट्यूएंट है, है ना, महत्वपूर्ण संगठक है, संगठन है उसका, है ना। जैसे हमारी बॉडी में क्या है, बहुत सारी चीज़ें क्या Nitrogen से बनी है, जैसे कि आपकी प्रोटीन्स हैं, क्लोरोफिल है, न्यूक्लिक एसिड है और विटामिन्स हैं, वो बहुत सारी क्या है Nitrogen से बनी है। The atmospheric, the atmospheric nitrogen can not be taken directly by plants and animals. बेटा जो एटमॉस्फेरिक Nitrogen होती है ना बेटा, डायरेक्टली कभी भी एनिमल्स और प्लांट के द्वारा नहीं ले जाती। Certain bacteria and blue green algae present in the soil fix nitrogen from the atmosphere and convert into compound of nitrogen. देखिए बेटा क्या होता है, कुछ बैक्टीरिया होते हैं और कुछ आपके ब्लू ग्रीन एल्गी होते हैं जो कि क्या करते हैं, एटमॉस्फेयर Nitrogen को किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, Nitrogen कंपाउंड्स में कन्वर्ट कर देते हैं, है ना। Once nitrogen convert into these usable compound, It can be utilize by utilize by plant from the soil through their roots system. और बेटा जो आपकी जो कन्वर्ट जो आपका किया गया है ना नाइट्रोजन, इसको क्या है आपकी जो रूट के द्वारा प्लांट्स इसको ले लेते हैं, है ना। Nitrogen is then use for synthesize of plant protein and other compounds. और बेटा जो प्लांट है इस नाइट्रोजन का किसमें यूज करते हैं, आपकी प्रोटीन बनाने में और बहुत सारे कंपाउंड हैं उनको बनाने में, है ना, बहुत सारी जो चीज़ें हैं उसको बनाने में करते हैं। आगे देखिए, nitrogen is then use for the synthesize plant protein other compounds, है ना, मैंने अभी बता दिया था आपको। Animal feeding of the plant get this protein and other nitrogen compounds. और बेटा जो एनिमल्स होते हैं ना, जो प्लांट को खाते हैं और वो इस प्रोटीन का और जो अदर नाइट्रोजन कंपाउंड्स होते हैं उनका यूज करते हैं, है ना। When plant and animals die, bacteria and fungi present in the soil convert the nitrogenous waste into the nitrogenous compound, है ना, to be used by plants again. और बेटा जो आपके जो एनिमल्स होते हैं वो क्या है आपके मर जाते हैं, है ना, और तो उनको जो सॉइल में क्या होता है बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं वो, है ना, बहुत सारे बैक्टीरिया जो कि किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, नाइट्रोजनस वेस्ट में उसको कन्वर्ट कर देते हैं उसकी बॉडी को। और बेटा और जो आपके नाइट्रोजन कंपाउंड होते हैं उनको फिर से प्लांट उनको क्या दोबारा से उनको ले लेता है, है ना। सर्टेन अदर बैक्टीरिया, कुछ अदर बैक्टीरिया भी है, convert some parts of the plant nitrogen gas which goes back into the atmosphere. और कुछ बेटा ऐसे बैक्टीरिया भी होते हैं जो कि आपकी जो नाइट्रोजन गैस है ना, जो आपके जो आपके जो मरे हुए एनिमल्स थे उसका नाइट्रोजन जो आपका कंपाउंड बनाया था उसको क्या करते हैं, नाइट्रोजन गैस में कन्वर्ट करते हैं, जो कि नाइट्रोजन गैस होती है दोबारा से कहाँ चली जाती है, एटमॉस्फेयर में चली जाती है। As a result the percentage of nitrogen, the percentage of nitrogen in the atmosphere remain more or less constant. और बेटा आप सभी ने देखा होगा कि जो आपकी नाइट्रोजन की मात्रा है ना वो क्या आपकी कांस्टेंट रहती है, है ना। आगे थोड़ा सा और है, हमारे यहाँ भी क्या एक साइकिल दे रखी है, यहाँ पे साइकिल देखते हैं। देखिए यहाँ पे आपकी एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन है, यहाँ पे आपको दिख रहा है एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन है, है ना। अब बेटा पहला पार्ट देखते हैं, इसमें नाइट्रोजन फिक्सेशन किसके द्वारा हो रही है, आपकी बैक्टीरिया के द्वारा हो रही है और ब्लू ग्रीन एल्गी के द्वारा हो रही है, है ना। तो bacteria turn into nitrogen nitrogenous compound, जो बैक्टीरिया होते हैं इसको नाइट्रोजनस जो कंपाउंड होते हैं उसमें कन्वर्ट कर देते हैं, है ना। अब बेटा नाइट्रोजनस कंपाउंड होते हैं वो क्या सॉइल में मिल जाते हैं, है ना। सॉइल के द्वारा क्या प्लांट के द्वारा ले लिए जाते हैं, और प्लांट को क्या कहते हैं, एनिमल खाते हैं, एनिमल मर के मर जाते हैं। और बेटा जो एनिमल मर जाते हैं और एनिमल्स जो होते हैं कुछ वेस्ट भी करते हैं, अपना वेस्ट भी प्रोड्यूस करते हैं, तो दोबारा से वो सॉइल में मिल जाता है, है ना। और सॉइल से बेटा कुछ आपका बैक्टीरिया क्या होते हैं आपके जो नाइट्रोजनस कंपाउंड होता है उसको क्या है नाइट्रोजनस, नाइट्रोजन गैस होती है उसमें क्या है कन्वर्ट कर देते हैं और नाइट्रोजन गैस कहाँ चली जाती है, दोबारा से आपकी एटमॉस्फेयर में चली जाती है। अब बेटा लाइटनिंग से कैसे फिक्स होता है, लाइटनिंग से आपका फिक्स हो रहा है, फिर वो कहाँ मिल जाता है आपका nitrogen compound of in the soil, जो कंपाउंड होता है वो क्या सॉइल में मिल जाता है। सॉइल के द्वारा फिर प्लांट के द्वारा ले लिया जाता है, फिर एनिमल खा जाते हैं, एनिमल वेस्ट निकालते हैं और मर जाते हैं, तो कहाँ मिल जाता है आपका द्वारा सॉइल में मिल जाता है। सॉइल के द्वारा फिर आपका जो बैक्टीरिया होता है उसको क्या कर देता है आपका नाइट्रोजनस कंपाउंड होता है उसको नाइट्रोजन गैस में क्या कर देता है, कन्वर्ट कर देता है, फिर से वो है आपके एटमॉस्फेयर में चला जाता है। ठीक, तो बेटा आज आपका जो चैप्टर है वो फिनिश हो गया। अगले चैप्टर में आपको जो अगले पार्ट होगा उसमें हम आपको कीवर्ड्स करवाएंगे और जो आपकी जो समरी है ये भी करवाएंगे आपको। Thank you.